Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, MCC का जो नया रूल था second राउंड से थर्ड राउंड में अपग्रेडेशन का, उसके चलते उसके रिजाइनिंग रूल यानी कि first round और second राउंड की ज्वाइंट seat पर अगर आप रिजाइन करना चाहते हैं तो उसके रूल भी चेंज हो गए हैं। तो मैं यहाँ पर वो रूल्स बताऊँगा। इसके अलावा MCC ने दो नोटिस भी दे रखे हैं, उस नोटिस के बारे में भी हम चर्चा करेंगे और इन नोटिस को ध्यान में रखते हुए मैं आपको फुल प्रोसेस बताऊँगा। हालाँकि ये सेम प्रोसेस मैं पहले बता चुका हूँ, फिर भी मैं आपको यहाँ पर रिवाइज करवा देता हूँ। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं रिजाइन रूल की। तो जिन कैंडिडेट्स ने first round या second राउंड दोनों राउंड first round में ज्वाइन कर रखा है या second राउंड में seat ज्वाइन कर रखा है, वो कैंडिडेट अगर उनको स्टेट में अच्छी seat मिल गई है तो वो थर्टी फर्स्ट अगस्त ट्वेंटी थ्री तक ये first round या फिर second राउंड की ज्वाइंट seat को रिजाइन कर सकते हैं। ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने ऑल इंडिया के first round में भी ज्वाइन कर लिया है, second राउंड में भी ज्वाइन कर लिया है और उनको स्टेट में अच्छी seat मिल गई है, तो वो कैंडिडेट अगर इन सीट्स को, ज्वाइंट seat को रिजाइन करना चाहते हैं तो वो थर्टी फर्स्ट अगस्त ट्वेंटी थ्री तक कर सकते हैं। MCC ने क्लियर डेट दे रखी है कि second राउंड की चॉइस फिलिंग से पहले आप इस seat को रिजाइन कर सकते हैं। तो second राउंड की जो चॉइस फिलिंग है वो फर्स्ट सितंबर से स्टार्ट है, तो इस seat को आप थर्टी फर्स्ट अगस्त ट्वेंटी थ्री तक रिजाइन कर सकते हैं। रिजाइन करने से आपकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी। लेकिन ऐसे कैंडिडेट जिन कैंडिडेट्स को राउंड वन में seat मिली थी, ज्वाइन कर लिया था और उनकी seat अपग्रेड नहीं हुई और वो first round की seat को रिजाइन करना चाहते हैं, तो वो ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त ट्वेंटी थ्री शाम छह बजे तक इस seat को रिजाइन कर सकते हैं। उनकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट नहीं होगी, यानी कि उनकी security money as it is वापस आ जाएगी। तो ये दो जो रिजाइन के रूल हैं, ये second राउंड से थर्ड राउंड तक जो अपग्रेडेशन का रूल्स था, इसके चलते ये भी चेंज हो चुके हैं। पिछले साल के जो रिजाइन के रूल थे वो कुछ अलग थे, इस बार कुछ अलग हो गए हैं। अब मैं आपको बाकी सारा प्रोसेस बता देता हूं कि किस किस प्रकार से कौन सा कैंडिडेट स्टेट में भी seat ले सकता है और ऑल इंडिया में भी ले सकता है। रिजाइन के रूल मैंने बता दिए हैं, फिर मैं आपको ये पूरा प्रोसेस बता देता हूं राउंड वन से लेकर के। तो जिन कैंडिडेट्स को राउंड वन में seat मिली थी, उन्होंने अपग्रेड के लिए नो का ऑप्शन दिया था, तो उनकी Counselling वहीं एंड हो गई थी। उन्होंने second राउंड में भी पार्टिसिपेट का उनको मौका नहीं मिला होगा और थर्ड राउंड में भी नहीं मिलेगा। तो जिन कैंडिडेट्स ने ज्वाइन कर लिया है और अपग्रेडेशन का ऑप्शन नो दिया था, ऐसे कैंडिडेट्स की first round में ही Counselling एंड हो चुकी थी।
अब जिन कैंडिडेट ने first round में seat ज्वाइन कर ली थी और उन्होंने यस का ऑप्शन दिया था अपग्रेड के लिए, वो कैंडिडेट second राउंड में second राउंड में फिर से चॉइस फिल उन्होंने की होगी और अगर उनकी seat अपग्रेड हो गई तो वो अपग्रेडेड seat पर admission लेंगे। उनके राउंड वन की seat है, वो राउंड वन की seat किसी अदर कैंडिडेट को अलॉट हो चुकी है, तो वो इस seat को क्लेम नहीं कर सकते हैं। वो second राउंड की अपग्रेडेड seat पर ज्वाइन करेंगे। फर्स्ट वाली seat पर रिलीविंग लेटर लेकर के वहां से उनको वो seat रिलीव, उस seat से रिलीव कर दिया जाएगा। वहां से अपने डॉक्यूमेंट्स लेंगे, सिक्योरिटी ये सॉरी ट्यूशन fees लेंगे, सब कुछ admission फॉर्मेलिटीज आपको अपग्रेडेड seat पर करनी है। ऐसे कैंडिडेट जिनको राउंड वन में seat अलॉट हो गई थी, उन्होंने ज्वाइन कर लिया, अपग्रेड का ऑप्शन यस दिया था और उनको second राउंड में seat अपग्रेड नहीं हुई तो वो ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त 23 शाम छह बजे तक first round की seat को रिजाइन कर सकते हैं। अगर वो रिजाइन नहीं करना चाहते हैं, उन्होंने यस का ऑप्शन दिया था, वो थर्ड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं फ्रेश चॉइस फिल करके। ऐसे कैंडिडेट जिनको first round में seat मिली थी, ज्वाइन कर ली थी, अपग्रेड का ऑप्शन यस दिया था, second राउंड में उनकी seat अपग्रेड नहीं हुई तो कोई दिक्कत नहीं है, थर्ड राउंड में फिर से उनका जो ऑप्शन है वो यस माना जाएगा और थर्ड राउंड में फिर से चॉइस फिल करके वो कैंडिडेट अपना seat अपग्रेड करवा सकते हैं। जब उनकी seat अपग्रेड हो जाएगी तो थर्ड राउंड की अपग्रेडेड seat पर admission लेना होगा, उनकी first round की जो seat है वो कैंसिल हो जाएगी। यहाँ पर ऐसे कैंडिडेट जिनको first round में seat अलॉट हो गई, ज्वाइन कर लिया था, उन्होंने अपग्रेड का ऑप्शन यस दिया था, उनका second राउंड में भी अपग्रेड नहीं हुआ और थर्ड राउंड में भी अपग्रेड नहीं हुआ, तो रिजाइन की कोई यहाँ थर्ड ग्रेड में फैसिलिटी नहीं है, कोई अपग्रेड की फैसिलिटी नहीं है, वो कैंडिडेट ज्वाइंट कैंडिडेट माने जाएंगे। अगर वो इस seat को छोड़ना चाहते हैं तो उनकी सिक्योरिटी मनी तो फॉरफिट हो जाएगी, वो आगे stray vacancy round में भी पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे कैंडिडेट उनको ध्यान से ये चॉइस फिलिंग करनी है राउंड थ्री की। राउंड थ्री की उनको एक बार seat अलॉट हो गई है तो first round की seat को क्लेम नहीं कर सकते, राउंड की थ्री की seat पर उनको admission लेना पड़ेगा। ऐसे कैंडिडेट जिनको राउंड थ्री की seat तो मिल गई है लेकिन वो उसको रिजाइन करना मतलब ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, उनकी सिक्योरिटी मनी तो फॉरफिट हो जाएगी, लेकिन वो आगे के राउंड्स में भी पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे।
stray vacancy round में भी पार्टिसिपेट नहीं कर पाएँगे और उनकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी। तो ये राउंड वन के रूल्स थे। अगर किसी कैंडिडेट को राउंड वन में seat मिली है और यस का ऑप्शन दिया है तो वो राउंड थ्री तक ऑप्शन देख सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, जब तक वो उस seat को रिजाइन नहीं करता है या फिर वो किसी कैंडिडेट को अपग्रेड होने के बाद में दूसरे कैंडिडेट को अलॉट नहीं हो जाती, तब तक वो seat को वो क्लेम कर सकता है, वो seat उसी की है। तो ये तो राउंड वन के रूल्स थे। अब राउंड टू के अंदर जिन कैंडिडेट को seat मिल गई, राउंड टू में जिन कैंडिडेट को seat मिल गई है, फ्रेश seat मिली है, तो वो कैंडिडेट अगर उस seat पर ज्वाइन करना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो वो फ्री ये एग्जिट ले सकते हैं, उनकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी और वो mop up राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, स्टेट में भी वो जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, उनकी यहाँ पर सिक्योरिटी मनी ही फॉरफिट होगी, वो आगे के राउंड के लिए एलिजिबल हैं। मैंने आपको बता दिया ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने राउंड टू में seat ज्वाइन कर ली और वो उस seat को रिजाइन करना चाहते हैं तो थर्टी फर्स्ट अगस्त ट्वेंटी थ्री तक रिजाइन कर सकते हैं, उनकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी। तो ये second राउंड के रूल्स हैं यहाँ पर। इसके बाद में अगर हम बात करते हैं किसी कैंडिडेट को second राउंड में seat ज्वाइन कर ली किसी कैंडिडेट ने और वो थर्ड राउंड में seat अपग्रेड नहीं हुई तो कोई दिक्कत नहीं है, उसी second राउंड की seat पर उनको mbbs करना पड़ेगा, वो थर्ड राउंड में उस seat को रिजाइन नहीं कर सकते और वो नहीं कहीं अपग्रेड कर सकते हैं। अब थर्ड राउंड में जिन कैंडिडेट को थर्ड राउंड में seat मिल गई है वो उनको रिजाइन तो कर सकते हैं उसको, लेकिन उनकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी। रिजाइन का मतलब उस पर ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं तो नहीं कर सकते, उनकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी, लेकिन वो आगे के राउंड में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएँगे। तो ये राउंड वन और राउंड टू और राउंड थ्री के रूल्स हैं। stray vacancy round में वही कैंडिडेट पार्टिसिपेट कर पाएँगे जिनको first round, second round, mop up round यानी थर्ड राउंड में, तीनों राउंड में कोई seat नहीं अलॉट हुई है, वही स्ट्रे वैकेंसी में पार्टिसिपेट कर पाएँगे, और जिनको स्टेट में भी seat अलॉट नहीं हुई है वही यहाँ तक पार्टिसिपेट नहीं कर पाएँगे। तो ये तो रूल थे एमसीसी के। अब स्टेट के रूल की बात कर लें, स्टेट के रूल भी क्या-क्या हैं वो भी बात कर लें। तो राउंड वन में अगर किसी कैंडिडेट ने seat छोड़ दी वो तो स्टेट में जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। राउंड टू में किसी कैंडिडेट को seat अलॉट हो गई और या फिर उसने ज्वाइन कर लिया तो वो अपनी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट करवा करके स्टेट में जा सकते हैं, यहाँ तक भी कोई दिक्कत नहीं है, स्टेट में जा सकते हैं आप। आप यहाँ से रिजाइन दे के स्टेट में जा सकते हैं, अपनी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट कर, करवा करके स्टेट में जा सकते हैं, एलिजिबल हैं आप स्टेट के लिए। लेकिन अगर किसी कैंडिडेट को राउंड थ्री में seat अलॉट हो जाती है एमसीसी के राउंड थ्री में seat अलॉट हो जाती है तो कुछ स्टेट ऐसे हैं जो अलाउ नहीं करेंगे अपने स्टेट के mop up राउंड में। यहाँ पर ये बात आपको ध्यान रखनी है, अपने स्टेट के mop up के Counselling रूल्स आपको ध्यान में रखने हैं। कुछ स्टेट ऐसे हैं जो जिनको ऑल इंडिया के अंदर seat अलॉट हो गई जिन कैंडिडेट को, वो स्टेट, कुछ स्टेट अपने स्टेट में ऐसे कैंडिडेट को अलाउ नहीं करेंगे mop up राउंड में। इसके बाद कुछ स्टेट ऐसे हैं जो ज्वाइंट कैंडिडेट को अलाउ नहीं करेंगे। एमसीसी का second राउंड ज्वाइन कर लिया है, सॉरी थर्ड राउंड ज्वाइन कर लिया है, वो स्टेट अलाउ नहीं करते हैं। तो आप अपने स्टेट्स की कंडीशन देख लें कि mop up राउंड की क्या कंडीशन है। अगर एमसीसी के थर्ड राउंड में ज्वाइन कर लेते हैं या अलॉट करवा लेते हैं तो आप अपने स्टेट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। ये स्टेट की अलग-अलग कंडीशन है, लेकिन राउंड टू तक आप सिक्योरिटी मनी फॉरफिट करवा करके आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं स्टेट में, आपके पास में आप अपने स्टेट में ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये नए रूल्स थे जो मैंने आपको बता दिए हैं, फिर इसलिए आपको समराइज करवाया है क्योंकि फिर भी दिमाग में नहीं रहता है, कई क्वेश्चन उठते रहते हैं। अभी एक क्वेश्चन ऐसा भी है कि जिन कैंडिडेट को first round में seat मिल गई है, first round में seat ज्वाइन कर लिया है, second राउंड में उन्होंने चॉइस ही नहीं भरी, थर्ड राउंड में वो चॉइस ही नहीं भरेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, उनकी जो first round की seat है वो रिटेन रहेगी, वो उस पर mbbs कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है जब तक वो उसको रिजाइन नहीं देंगे। यानी किसी कैंडिडेट ने second राउंड में भी चॉइस नहीं भरी, आ, यस का ऑप्शन दिया था अपग्रेडेशन का, थर्ड राउंड में भी उन्होंने चॉइस फिल नहीं की, तो कोई दिक्कत नहीं है, उनकी seat उनके पास ही है। वो seat जब उनसे हाथ से निकलेगी जब वो उस पर रिजाइन देंगे, क्योंकि वो seat दूसरे को तो अलॉट हुई नहीं है। तो ये कुछ क्वेश्चन हैं वो आप एमसीसी के हेल्पलाइन नंबर से भी क्लियर कर सकते हैं या फिर हमारे इस चैनल के कमेंट्स बॉक्स में लिख के हमारे से भी आप किसी भी क्वेश्चन का जवाब ले सकते हैं। तो ये जानकारी थी एमसीसी के नए रूल्स के बारे में, रिजाइन रूल्स के बारे में। आप ऑल इंडिया में रह के स्टेट में कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं, स्टेट की कंडीशन अलग-अलग हैं, आप अपने स्टेट की एक बार कंडीशन देख लें तब आप एमसीसी में पार्टिसिपेट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, उसका डिसीजन लें।
तो ये मैंने आपको एक सिंपल लैंग्वेज में समझा दिया है, इससे पहले वाले वीडियो में भी अच्छी तरह समझाया था। फिर भी अगर कोई आपको डाउट होता है तो आप कमेंट्स बॉक्स में ले लिख सकते हैं। आप इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन, नए रूल्स के बारे में ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन हमारे चैनल से मिलती रहती है। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।